सावन के पहले सुमबार पर इन चीजों से करे भगमान सिव का अविसेख बन जाएंगे साड़े बीगरे काम धार्मिक मत है कि सावन महिने में भगमान सिव की पूजा करने से व्यक्ति को सभी प्रकार के सांसारिक सुखों के प्राप्ति होती है साथ ही घर में शुक्षम्रदी और खुछाली आती है इसके लिए शावन महिने में भगमान सिव संग मा पारवती की विसेख पूजा की जाती है वही सावन सुमबार का व्रत भी रखा जाता है सावन का महिना देवों के दीर महादेव को शमर्पित होता है इस महिने में भगमान सिव संग मा पारवती की विसेख पूजा की जाती है साथ ही सुमबार का व्रत रखा जाता है इस व्रत की पूर्णी प्रताप से सादक की हर मनो कामना पूर्ण होती है साथ ही भगमान सिव की के पास सभी विग्रे काम बन जाते हैं सिर पुरान में नहीं थै कि भगवान स्रिव महाज जलाविसेग से प्रसंद हो जाते हैं सावन सोमबार पर जलाविसेग का विसेज महत्त है अता सावन महा के प्रतेक सोमबार पर भगवान स्रिव का जलाविसेग और रुद्राविसेग किया जाता है अगर आप भी मनवानशित्वल पाना चाहते हैं तो सावन के प्रथम सोंबार पर असनान ध्यान कर विधी विधान से भग्मान सिव की पूजा करें वही पूजा के समय इन चीजों से भग्मान सिव का अभिशेक करें भग्मान सिव का अभिशेक अगर आप मन चाहा जीवन साती पाना चाहते हैं तो सावन सोंबार पर कच्चे दूद से भग्मान सिव का अभिशेक करें दूद से भग्मान सिव का अभिशेक करने से कुंडली में चंद्रमा मजबूत होता है अगर आप जीवन में व्याक्त दुख और संकट से निजात पाना चाहते हैं तो सावन के प्रथम सोंबार पर अशनान ध्यान की बात गंगा जन्मी काले तिल और बेल पत्र मिला कर भगमान सिब का विशेख करें इस उपाय को करने से कुंडली में अशुव ग्रहों का प्रभाव समाप्त होता है अगर आप करियर और कारोबार को नया आयाम देना चाहते हैं तो गंगे के रस से भगमान सिब का विशेख करें इस से कुंडली में बुध ग्रह मजबूत होता है इस उपाय को करने से करियर में मन मुताविक सफलता मिलती है अगर आप भगमान शिव का अशियवाद प्राक्त करना चाहते हैं तो गंगाजल से भगमान शिव का अभिशेक करें इस उपाय को करने से भगमान शिव शिग्र प्रशन होते हैं अगर आप कुंडली में शुक्र द्रह मजबूत करना चाहते हैं तो दही या पंचा मृत से भगमान सिर्गा विशेक करें इस उपाय को करने से जातक को सभी प्रकार के शुखों की प्राप्ति होती है दोस्तों कैसे लगी आपको ये जानकारी किर्प्या कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें देने बाद दोस्तों मिलते हैं ऐसी ऐसी जानकारी के साथ तब तकी देने बाद